बाबर का आया तूफान कोहली तक को पीछे छोड़ दिया बाबर ने एक बार फिर अपना जलवा दिखाया है पाकिस्तान के कप्तान बाबर आजम ने एशिया कप के पहले मेच में धमाकेदार शतक लगाया बाबर ने नेपाल के किलाफ जबरदस बल्ले बाजी की उन्होंने अपने वंटे करियर का 19 वा शतक लगाया बाबर ने 151 रन बनाए उन्होंने 131 गेंट की पारी में 14 चोको और 4 शक्य लगाये उन्होंने शतक लगाकर एक बड़ा रिकोर्ड अपने नाम किया वो वंटे क्रिकेट में सबसे ज़्यादा तेज 19 शतक लगाने वाले खिलाडी बन गए है इस मामले में बाबर ने दक्षिन अफरीका के पूर्फ दिगच ओपनर भाशिम आमला और भारत के दिगच बल्ले बाज विराट कोली को पीछे छोड़ा बाबर ने अपने करियर की 102 भी पारी में 19 वा शतक लगाया आमला ने इसके लिए 104 पारी खेली थी कोली ने 19 शतक के लिए 124 पारी खेली थी वही ओशेलिया के ओपनर देविड वर्नर 149 पारियों में ऐसा कर सके थे बाबर वंडे में सबसे जाधा शतक लगाने के मामले में वेश्ट इंडीस के पूर्फ कप्तान ब्रायन लारा, च्री लंका के पूर्फ कप्तान महिला जयावर्देने और डेविड वर्नर के बराबर पहुँच गए है इन सभी के नाव वंडे में 1919 शतक है जयावर्देने ने 448, ब्रायन लारा ने 299 और डेविड वर्नर ने 142 मेंच में 19 शतक लगाए है वही बाबर ने सिर्फ और सिर्फ 104 वंडे में ही उनकी बराबरी कर ली है देखा जाए तो यह पाकिस्तानी फैंस के लिए बड़ी खुश खबरी है बाबर ने सबसे ज़्यादा शतक लगाने के मामले में न्यूजलेंड के ओपनर मार्टिन गप्तिल और उस्टेलिया के पुर्फ क्रिकेटर मार्क वो को पीछे छोड़ा मार्क वो ने 244 और गप्तिल ने 198 मेंच में 18-18 शतक जड़े थे पाकिस्तान के लिए सबसे ज़्यादा शतक लगाने के मामले में बाबर दूसरे पायदान पर है उनसे आगे सी पुर्फ आपनर सईद अनवर है अनवर के नाम 247 वंडे में 20 शतक है इतना ही नहीं बाबर आजम एशिया में वंडे कप्तान के रूप में सबसे ज़्यादा शतक जमाने के मामले में मेल सोनी के साथ सयुक्त रूप से दूसरे इस्तान पर पहुँच गए है बाबर आजम ने कप्तान के रूप में 6 शतक जमाया वेसे एशिया कप में बतोर कप्तान सबसे जादा शतक जमाने का रिकोर्ड पुर्व भार्थे कप्तान विराट गोली के नाम है कोली ने कप्तान रेते 12 शतक जमाए है बाबर और दोनी 6 शतक के साथ सयूग दुरूप से दूसरे इस्तान पर पहुँचे है क्रिकेट की टॉप खबर हरोज देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर दीजिए